अगर्वाज समाज के लोगों की आयचत थी बैटक तो ये कलश यात्रा निकाल ली जाएगी, जिसमें लगपक 501 मेले अपने सर पर कलश टिकर यात्रा में शामिल होगी, ये कलश यात्रा मुख्ये मारगों से निकलेगी. अगरवाल समाज के बिल प्रावड तक श्री अगरिसेन बाखरवान की जीवनी पर आधारित अगरभागवत कता का अजमेर के इतियास में पहली बार अगरभागवत कता वाचन हो रहा है। में अजमेर के अगरवानों की सभी संस्ते हैं और प्रभु दगरवाल बंदु मिलकर कर रहें। में गांदी बजार, चूडी बजार, नया बजार, आगरा के टोपता हुआ, नसिया जी के पास हमारे समा से विश्नु चोदरी जी के प्रतिश्टान पर जाकर वो खलश्यातर सभागत हो रही। अगले क्रम में 28 मही से 30 मही तक रोजाना दव्वेट 3 वजे से 6 वजे तक जवान रंगमंच अजमेर में अगरवागवत कता का आईजन किया जाएगा, जिसमें हमारे जैसा मैंने पहले बताया कि आचर नरवदा शंकर जी कता वाचन करेंगे, इस कता को लेकर अजमेर के तमाम अगरवाल बंदों में काफी उस्सा का महुल है, भैलाओं में उस्सा का महुल है, क्योंकि इस कता की माद्यम से जो अग्रिसेंद महाराज के बारे म में विभिन किवन्तितियां हैं उनका समाधान होगा अग्रिसेंट जी महाराज के बारे में आज की वर्दमन युवा पीडिया उसको पूरी जानकरी मिलेगी साथ ही जो कई ऐसे अन्य लोग भी है जिनकी जीवनी के बारे में पूरा पता नहीं है मैं समझता हूं इस कथा के म अगरे मारा जैसा बताया कि 27 तरी को गलश यात्रा होगी और 28 महीत तीस महीत तक जामार रंगमंच में इस अग्र भागवत कथा होगी रोज कथा का समय रोजाना दो पर ती बज़े से शेवजे तक होगा शेलेंद्र रगरवाल प्रभक्ते मीडिया प्रवारी अग्र